एक बहुत बड़े मकान में सैकड़ों चूहे रहते थे। उन सबकी ज़िंदगी हँसते खेलते फुदकते बड़े आनंद से गुजर रही थी। परंतु एक दिन अचानक घर का मालिक एक बिल्ली उठा लाया। बिल्ली के आ गई चूहे की तो शामत ही आ गई। बिल्ली बहुत डरावनी थी, उसे ढेर सारे दूध पीने को मिलता था, परंतु फिर भी उसकी संतुष्टि नहीं हो रही थी। वह घंटों लेटी रहती, तीन चार चूहे तो वह रोज पकड़कर खा जाती। समस्या वह दिन ब गंभीर बढ़ती जा रही थी। थक हार कर चूहों ने एक सभा बुलाई जिसमें हर बड़ा छोटा चूहा शामिल हुआ। एक बोला, हमें इस मुसीबत से छुटकारा पाना ही होगा भाइयों, अपने अपने सुझाव दो कि बिल्ली को कैसे मारा जाए या कैसे उससे पीछा छुड़ाया जाए। उस समय तो खुसुर पुसुर होती रही। काफी देर बाद एक नन्हा चूहा आगे बढ़ा और बोला, क्यों ना बिल्ली के गले में घंटी बाँध दे, जहाँ कहीं वह जाएगी घंटी की आवाज आएगी और हम सब अपने बिल में छुप जाएँगे, तो बिल्ली हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगी। चारों ओर तालियाँ बजने लगी। वाह वाह, यह तो सचमुच बड़ा अद्भुत उपाय था। आए इस नन्हे का विचार तो सचमुच कमाल का है। लगता है अब हमारे फिर से सुहाने दिन लौटने वाले हैं। अब हमें किसी तरह का भय खाने की जरूरत नहीं। आराम से चैन की बांसुरी बजाएंगे, सदा के लिए मुसीबत से छुटकारा। अरे इस नन्हे ने तो हमारी चिंता का सदा के लिए अंत कर दिया, इसे सम्मान मिलना चाहिए। एक बूढ़ा चूहा चुपचाप एक कोने में बैठा हुआ था। बोल उठा, सुनो जरा, मेरी भी सुनो, तुम सब एक बात भूल रहे हो। छोटा चूहा बोला, क्या? एक बात तो बताओ, बिल्ली के गले में घंटी बांधेगा कौन? सबके होश उड़ गए। कौन मौत के मुंह में जाए, किसी में भी इस काम को पूरा करने का बीड़ा उठाने की हिम्मत नहीं थी। ऐसा खतरनाक काम कौन पसंद करता था। सभी एक दूसरे का मुंह ताक रहे। अचानक बिल्ली की आवाज आई। सभी अपनी अपनी जान बचाने के लिए अपने अपने बिल में घुस गए। शिक्षा, सुझाव देना आसान है परंतु अमल करना मुश्किल है।